एक बार की बात है, एक छोटे से गाव में एक घर में भीशन आग लग गई. आग इतनी तेजी से फैली कि घर के भीतर मौजूद लोग एकदम से बाहर आ गए. लोग चीख पुकार मचाते हुए भागने लगे और मोहले के लोग भी एकत्र हो गए. कुछ लोग आग बुझाने के प्रयास में जुट गए, जबकि कुछ लोग केवल तमाशा देखने लगे. उसी घर के एक कोने में एक चिडिया का घोंसला भी था. चिडिया घबराई हुई थी, लेकिन उसने हार मानने की बजाए हिम्मत दिखाई. उसने अपनी छोटी चोंच में थोड़ा-थोड़ा पानी भरना शुरू किया और आग के उपर डालने लगी. आग की लपटें तेज थी और चिडिया के द्वारा डाले गए पानी से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था. आग बुझाने की उसकी कोशिशें बार-बार नाकाम हो रही थी, लेकिन चिडिया निरंतर कोशिश करती जा रही थी. उसकी इस मेहनत को देख एक कौवा पास में खड़ा हंसते हुए बोला, चिडिया, तुम पागल हो क्या? कौवा ने चिडिया के निरंतर प्रयासों को देख कर हंसते हुए कहा, तुम्हारी यह छोटी सी चोँच और थोड़ा सा पानी आग को नहीं बुझा सकते, तुम कितनी भी मेहनत कर लो, आग इतनी बड़ी है कि तुम्हारा प्रयास बेकार ही है. चिडिया ने कौवे की बात को अंसुना किया, और अपनी चोँच में फिर से पानी भरने लगी. उसने कहा, मैं जानती हूँ कि यह कठिन है, लेकिन मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी. भले ही मेरा पानी इस आग को न बुझाए, लेकिन मुझे अपनी जिम्मेदारी निभानी है. कौवा ने मुह चिड़ाते हुए कहा, तुम्हारी यह बेवकूफी तुम्हें कहीं नहीं ले जाएगी, तुम बस तमाशा बन कर रह जाओगी. चिड़िया ने कौवे की बातों की परवाह किये बिना पानी भरना जारी रखा. उसकी द्रढ़ता और निष्ठा देखकर पास के लोग भी चौकने लगे. कुछ लोग तो चिड़िया की मेहनत की सराहना करने लगे, जबकि कुछ अभी भी उसे देखकर हंस रहे थे. उसको और तेजी से करने लगे. आग बुझाने की कोशिशें अब और संगठित हो गई. मोहले के लोग चिड़िया की मेहनत को देखकर प्रेरित हुए और वे एक जुठ होकर आग बुझाने में लग गए. कुछ ने पानी लाना शुरू किया, कुछ ने जलती हुई चीजों को हटाया, और कुछ ने आग पर नियंतरन पाने के लिए अन्य उपाय अपनाए. चिड़िया ने अब भी अपनी चोंच में पानी भरना जारी रखा, जबकि मोहले के लोग आग को बुझाने में व्यस्त थे. उसकी लगातार कोशिशों ने लोगों को हिम्मत दी और उनका आत्म विश्वास बढ़ाया. धीरे धीरे आग पर काबू पाया जाने लगा. बदलाव ला दिया था. लोग चिड़िया की मेहनत की सराहना करने लगे और उसकी जिद की तारीफ करने लगे. चिड़िया ने मुस्कुराते हुए कहा, हर प्रयास मायने रखता है, चाहे वह कितना भी छोटा क्यों नहों, जब हम सब मिलकर काम करते हैं, तो बड़े से बड़ी बात साबित की थी. लोग समझ गए कि हर एक की कोशिश महत्वपूर्ण होती है और एक छोटे से प्रयास से भी बड़े बदलाव आ सकते हैं. चिड़िया ने हंस्ते हुए कहा, मैं जानती थी कि मेरी कोशिशें शायद आग को पूरी तरह से नहीं बुझा लेकिन मैंने अपने हिस्से की जिम्मेदारी निभाई. जब हम सब मिलकर काम करते हैं तो बड़ी समस्याएं भी हल हो सकती हैं. कौवा, जो अब चिड़िया की मेहनत को देखकर शर्मिंदा था, ने भी अपनी गलती स्वीकार की. उसने चिड़िया से माफी मांगी और कहा, मैंने तुम्हारी मेहनत का सही मूल्य नहीं समझा. तुम्हारे प्रयास ने हमें यह सिखाया कि हर किसी की भूमिका महत्व पूर्ण होती है. महले के लोग अब और अधिक एक जुट हो गए और उन्होंने मिलकर यह सुनिश्चित किया कि ऐसी परिस्थितियों में सब मिलकर काम करें और किसी भी संकट का सामना करें. चिडिया की छोटी सी महनत ने सबको एक नई सीख दी और महले में एक नया आत्म विश्वास भर दिया. इस घटना के बाद लोग हमेशा याद रखते थे कि दुनिया केवल तमाशा देखने में नहीं, बलकि हर व्यक्ती की और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें. और आपको सकारात्मक बनाए रखने की मेरी इस महनत को लाइक करें और होवर फैक्ट्स को सब्सक्राइब करें. धन्यवार.